Hello everyone, welcome to my YouTube channel Isha Thakur. तो चलो स्टार्ट करते हैं गाइज अपनी आज की वीडियो। और इससे पहले मैंने अभी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने The Kerala story पे reaction दिया था और मैंने कुछ विचार रखे थे जिसमें मैंने कहा था कि भाई हम सनातनी हैं और अपने धर्म की बुराई नहीं सुनेंगे, अगर कोई बुराई करेगा तो हम उसे जवाब देंगे। जवाब इन द सेंस, मैंने मेरा ये मतलब नहीं था कि हम उसे गालियाँ देने लगेंगे, बल्कि अगर वो हमारे भगवान के बारे में कुछ उल्टा सीधा बोलता है या अज्ञान अज्ञानता भरी बातें करता है तो हम उसे बताएंगे कि ऐसा नहीं भाई, ऐसा है, और बाकी तुम्हारी मर्जी है, हर कोई अपने आप स्वतंत्र है, बोल सकता है कुछ, जैसे आप बोल सकते हो वैसे हम भी बोल सकते हैं बहुत कुछ, ठीक है। तो काफ़ी सारे लोगों ने इस चीज़ को पसंद किया, थैंक यू, आप लोगों ने इतना ज़्यादा सपोर्ट किया। और कई लोगों ने मतलब मुझे कमेंट भी किया जो कि पर्टिकुलर रिलीजन फॉलो करते हैं, उन्होंने मुझे मतलब कुछ ऐसे कमेंट किए जो मैंने कहा था कि अगर भगवान के बारे में कोई उल्टा सीधा बोलेगा तो हम नहीं सुनेंगे, तो उन्होंने उल्टा सीधा बोला है, ठीक है। और इसलिए जवाब देना यहाँ पे मेरी बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि मैंने कहा था कि अगर कोई बोलेगा तो हम जवाब देंगे। हाँ, अगर आपसे भी कोई कभी कहता है तो आप तुरंत जवाब दीजिए या फिर वहाँ से हटकर चले जाइए। अगर आप जवाब नहीं दे सकते कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन आप वहाँ हटकर चले जाइए, क्योंकि भगवान कहते हैं कि जो अगर अपने कानों से निंदा सुनता है, ईश निंदा सुनता है, वो भी बहुत ही घोर क्या है, अपराधी है, पापी है, ठीक। चलो, तो इसलिए ईश निंदा हम नहीं सुनेंगे और अगर कोई कर रहा है तो उसे करने नहीं देंगे, मुंह तोड़ जवाब देंगे, ठीक है। अब सुनो, मेरे पास कमेंट आया हाशिम जी का, ठीक है, हाशिम जी का कमेंट आया, I feel pity on Hindus. मैं मोबाइल लेके बैठी हूँ, इसी वजह से मैंने इनका कमेंट खोल के रखा है बड़ा सा, ताकि जो कमेंट है ये मैं आप लोगों के सामने पढ़ूँ और रिप्लाई करूँ। मैंने कहा भी था कम्युनिटी पे, मैंने डाला भी था कि मैं इस बारे में वीडियो बनाऊंगी, इनका जो कमेंट आया, क्योंकि ऐसे काफ़ी लोग काफ़ी बातें बोलते रहते हैं, ठीक है, तो इसलिए आप लोगों से भी बोलते होंगे, सिर्फ जागरूकता फैलाने के लिए जो है ये मैं वीडियो बना रही हूँ। और मैंने कम्युनिटी पे जब ये डाला कमेंट तो बहुत सारे लोगों ने तो सपोर्ट किया, पर कुछ लोग आ गए कि फालतू का काम आप क्यों कर रहे हो, ये है वो है, अल्लाह ऐसा है वैसा है। तो देखो, मैंने कभी अल्लाह के बारे में तो कुछ कहा ही नहीं, पहली चीज़, ठीक है। अगर मैंने कुछ कहा है तो आप वो मुझे दिखाओ, कहीं लेकर के आओ। मैंने तो अपने भगवान के बारे में बात कही कि अगर कोई कुछ बोलेगा तो उसको मुंह तोड़ जवाब देंगे, ठीक है, और उल्टा सीधा बोलोगे तो जबान भी खींच लेंगे, ठीक। तो अगर मैंने तुम्हारे धर्म के बारे में उल्टा सीधा नहीं बोला तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई यहाँ आकर के भगवान के बारे में उल्टा सीधा बोलने की, ठीक। अब सुनो, तो इन्होंने कमेंट में क्या कहा है, ठीक है, और देखो <clears throat> ठाकुर हैं इसलिए थोड़ा बहुत तो गुस्सा आएगा ही, ठीक है। चलो सुनो, और गुस्सा स्पेशली तब ज़्यादा आता है ठाकुर हो या कोई भी कास्ट हो, मैं जो है कम्युनिटी और कास्ट पे इतना वो नहीं करती हूँ, ठीक है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं प्राउड तो होता ही। और दूसरी चीज़ ये है कि हम सभी सनातनी हैं और अगर कोई भी कुछ उल्टा सीधा बोलेगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो देखो गाइस, इन्होंने बोला है कि I feel pity on Hindus that they believe in human beings as God who doesn't have the qualities of a god, ठीक है। और मतलब इन्हें बहुत ही बुरा लग रहा है क्योंकि हिंदू जो हैं मनुष्यों को गॉड के जैसा मानते हैं जिनमें गॉड की कोई क्वालिटी भी नहीं है, ठीक है। द बिगेस्ट क्वालिटी, इन्होंने क्वालिटी जाके देखी एक्चुअली, ये गए अल्लाह के पास, इन्होंने पूछा कि आपकी क्या क्या क्वालिटीज है मुझे बता दीजिए, तो जो ये क्वालिटी फॉलो करेगा वही अल्लाह है, बाकी तो सब क्या है, नल्ले बैठे हैं, ठीक है। चलो, the biggest quality of a god is that he has the knowledge of everything, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। हमारे यहाँ भी कहा जाता है ईश्वर क्या है, सर्वज्ञ है, ठीक है, ईश्वर को सब पता होता है, ठीक। चलो ठीक, उसके बाद ये पहले स्टेटमेंट में क्या बोल रहे हैं, Ram is a good human being, Ram एक अच्छे आदमी थे, भाई ने पता एक अच्छे आदमी थे, एक जाके मिले थे राम जी से, बट नॉट गॉड, ठीक है, लेकिन भगवान नहीं थे। हाँ भगवान नहीं थे, क्योंकि भगवान तो यहाँ ही बैठे हैं, इसीलिए इन्होंने देख लिया। ये तब भी कहते पास्ट में राम जी से मिल के आए, इन्होंने बताया एक अच्छे आदमी थे, ठीक है, बट नॉट गॉड, लेकिन ईश्वर नहीं है, ठीक। Because when Ravan kidnapped Sita, जब रावण ने सीता को किडनैप किया, Ram didn't had the knowledge, Ram को पता ही नहीं चला, ठीक है। He didn't even know where Ravan went after kidnapping Sita, उन्हें यह भी पता नहीं चला कि रावण कहाँ ले गया सीता को किडनैप करने के बाद। He had to take the help of monkeys, उन्हें बंदरों की सहायता लेनी पड़ी। और ये किसको बोलना है पता है आपको? हमारे पूज्य प्रतिष्ठित भगवान श्री हनुमान जी को इसने बंदर बोला, ठीक है। Like Hanuman and other monkeys, और अदर मंकी जो वहां पे और भी वानरगण थे ना, नल नील, उनको भी। चलो, if Ram is God then why not Lav and Kush are God, अगर राम गॉड थे तो लव और कुश गॉड क्यों नहीं है? अच्छा चलो भाई, हम ये मानते हैं कि भगवान ने ही सबको बनाया है, सभी बच्चे भगवान के हैं, ठीक है, भगवान के द्वारा सब बनाए गए, सब भगवान के बच्चे हैं, ठीक। तो हम भी तो उस हिसाब से भगवान हो गए, आप भी भगवान हो गए, अल्लाह के बच्चे हो, आप भी भगवान हो गए, आप भी अल्लाह हो गए। नहीं, आप अल्लाह नहीं हो, है ना, क्योंकि अल्लाह सिर्फ एक ही है, आप तो ऐसे ही मानते हो। लेकिन हमारा धर्म कहता है कि हम भी भगवान हैं, क्योंकि भगवान में प्रत्येक जीव में भगवान का अंश है और वो अपने आप में क्या है, ईश्वर है। अहम ब्रह्मास्मि का कॉन्सेप्ट हमारे धर्म से निकला है, ठीक है, है ना। चलो अब आपको बताते हैं, हमारे धर्म में तो हर एक चीज लिखी है, आप कहीं भी लाओ उसका सबका काट यहाँ पे है, ठीक है। हमारे यहाँ हम साकार रूप के भी पूजा करते हैं, साकार रूप में भगवान को मानते हैं, मूर्ति पूजा करते हैं। तो हमारे यहाँ कई ऐसे संत हैं जो निरंकारी हैं, ठीक है, जो ये मानते हैं कि भगवान का कोई आकार नहीं, और सही बात है, भगवान बिन पग चले सुने बिन काना, ठीक है, और कर बिनु करे करम विधि नाना, ठीक है, बिना पैरों के चलते और बिना कानों के सुनते और बिना हाथ के हर प्रकार के कर्म करते हैं भैया, क्योंकि हमारे ईश्वर क्या है, निरंकार रूप भी है। और उन्होंने साकार रूप इसलिए लिया क्योंकि बहुत सारे व्यक्तियों को साकार रूप में ईश्वर से प्रेम करके उन्हें भक्ति को जागृत करना था, इस वजह से, और लोगों को शिक्षा देनी थी, इस वजह से उन्होंने जो है साकार रूप में वेश धारण करके अलग-अलग लीलाएं रची हैं, ठीक, आपकी जानकारी के लिए। अब सुनो, ठीक है, उसके बाद <clears throat> इन्होंने जो ये बात पूछी कि इन्होंने कहा राम गुड ह्यूमन बीइंग थे क्योंकि इन्हें पता था, but not God because Ravan kidnap Sita, क्योंकि रावण ने तो सीता को किडनैप कर लिया, राम डिडंट राम को नॉलेज नहीं थी। अब देखो मैं बताऊं आपको, राम है हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम, ठीक है। राम जी ने अपना जीवन एक व्यक्ति के रूप में बिताया है। राम जी जैसे राजा को, ठीक है, अगर वो चाहते तो क्या किसी की भी इस जगत में किसी की भी इतनी हिम्मत थी कि वो उनको वनवास भेज देता? नहीं, उन्होंने खुशी खुशी वनवास को स्वीकारा और चौदह वर्ष वनवास में काटे एक नॉर्मल इंसान के तरीके, ठीक है, कंदमूल फल खाया। जो कि इतने बड़े महलों में रहने वाला हो वो इस तरीके से वनवास काटे, ऐसा सिर्फ हमारे प्रभु श्री राम ही कर सकते हैं, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज, सीता जी जैसे सुकुमो सुकोमल कन्या, जो कहते हैं कि फूल भी उनके लिए कठोर थे, उन्होंने लकड़ियां तक काटी और अपने बच्चों को खाना बना बना के खिलाया है, ठीक है। क्यों? चाहते तो वो कुछ भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने मनुष्य की मर्यादाओं में रहकर सारे कार्य किए। उन्होंने हमें शिक्षा देने के लिए सारे, ये जितनी भी स्टोरी आप सुनते हो ना, ये मनुष्य को शिक्षित करने के लिए बनाई गई है, ठीक है। ये दिखाया गया है कि भगवान, जब एक भगवान को भी कष्ट आ सकता है, जब एक भगवान को भी दुख आ सकता है, तो हम कौन सी खेत की मूली हैं, ये तो हमें ये दिखाने के लिए किया गया कि कष्ट और दुख ये तो जीवन का एक हिस्सा है, ठीक है। और ये तो जब भगवान के जीवन में आए तो हम लोग कौन सी खेत की मूली भाई कि हमारे जीवन में कोई कष्ट नहीं आएगा, हमारे जीवन में कोई दुख नहीं आएगा, हमारे जीवन में कभी दरिद्रता नहीं आएगी, ठीक है। चलो, तो तुम्हारे इस बात का पहली चीज का जवाब मैंने ये दिया है कि वो मर्यादा पुरुषोत्तम थे और उन्होंने जानबूझ के सारी चीजें अपनी मर्यादाओं में रह के की है कि अगर यहाँ पर एक कोई साधारण मनुष्य होता तो वो किस तरह से अपनी पत्नी को खोजता, ठीक। चलो <coughs> सॉरी मेरी तबीयत सही नहीं है, लेकिन आपका जवाब देने के लिए तबीयत बहुत सही है, ठीक है। उसके बाद देखो, ठीक है, फिर इन्होंने हनुमान जी को मंकी बोला, ठीक। और मैं आपको बता दूं हनुमान जी क्या थे, वानर कपि थे, ठीक है, मंकी नहीं थे, बंदर नहीं थे, इसलिए अपना दिमाग थोड़ा सही करो पहली चीज। और कह रहे लवकुश गॉड क्यों नहीं थे? भाई भगवान के कुछ ही अवतार हुए हैं जो कि किसके, ईश्वर के रूप में हुए, जैसे कि परशुराम अवतार हो गया, ये भी पूर्ण अवतार नहीं था, ठीक है, लेकिन राम अवतार हो गया, ये पूर्ण अवतार था, कृष्ण अवतार पूर्ण अवतार था, ठीक है। तो ये सारे अवतार पूर्ण अवतार थे भगवान श्री विष्णु के, ठीक। और इसके बाद ये नहीं था कि लव कुश का अवतार होगा, हाँ होगा, जब कहा गया है तो कल्कि अवतार होगा, ठीक है, तो वो ईश्वर का अवतार होगा। ऐसा नहीं कि हर कोई भगवान, भगवान ने खुद यहाँ पे मनुष्य रूप में जन्म लिया और जन्म ही नहीं लिया बल्कि वो प्रकट होते हैं, ठीक है। लेकिन उन्होंने मनुष्य रूप में आए तो उन्होंने सारी लीलाएं भी मनुष्य वाली ही की, ठीक है। उनसे माता जो है ऐसा कहती हैं कि हमें अपनी बाल लीलाएं दिखा के सुख दो, ठीक है। उन्होंने ऐसे ऐसे काम किए, वो चल रहे हैं, गिर रहे हैं, ताकि वो अपनी माता को क्या दे सके, एक सुख दे सके जो नॉर्मल माता, हर माता चाहती है, ठीक है, अपने बच्चे को देख के सुख पाती है। अब सुनो, शिवा, इन्होंने सेकंड लाइन में हमसे कहा है Shiva also didn't knew that Ganesha was his son. Shankar ji को ये नहीं पता था कि गणेश जो है उनके पुत्र हैं, तो ही चॉप्ड हिज हेड, ठीक है, उनका गला काट दिया। How can a god have no knowledge of his own son, how can a god kill his own son, ठीक है, मतलब कैसे पता नहीं था और कैसे मार सकता है कोई भगवान अपने बेटे को। If Shiva was a god then why did he supported Rakshasas instead of devatas while Rakshasas kill and eat people's flesh. इन्होंने कहा अगर शिवा गॉड थे तो वो राक्षसों को सपोर्ट क्यों करते थे, ठीक है, इंस्टीड ऑफ देवता, देवताओं की जगह राक्षसों को सपोर्ट क्यों करते थे। वाइल राक्षसास किल, जबकि राक्षस जो थे वो किल मारते थे और ईट पीपल फ्लेश, और वो आदमियों का मांस खाते थे, ठीक है। Why was Shiva carrying like a normal human being, crying, sorry crying like a norm, और वो रोए क्यों नॉर्मल आदमी के तरीके, गॉड डजेंट क्राई, ठीक है।
चलो, अब आपकी इस बात का भी मेरे पास जवाब है। अच्छा, पहली बात कि जब शंकर जी आए थे, ठीक है, जब वो अंदर जाने के लिए जाना चाहते थे और गणेश जी उन्हें जाने नहीं देना चाहते थे, ये बात वास्तव में सही है कि उस समय उन्हें नहीं पता था। अब नहीं पता था ये तो सिर्फ एक कहानी दिखाने के लिए क्या, भगवान को क्या नहीं पता है, ठीक है, भगवान सर्वज्ञ है, ठीक। अब मैं आपको बताऊं, भगवान को कश्यप ऋषि ने श्राप दिया था। जब एक बार माली और सुमाली की कथा कभी पढ़िएगा, ब्रह्मवैवर्त पुराण में आती है, ठीक है। तो माली और सुमाली की कथा जब आप पढ़ेंगे तो उसमें आप पाएंगे कि सूर्यदेव को क्या किया था, भगवान ने मूर्छित कर दिया था, मूर्छा में डाल दिया था, क्योंकि माली और सुमाली भगवान के भक्त थे, ठीक है। तो हुआ क्या, जबकि सूर्यदेव मूर्छित हो गए तो ऋषि कश्यप, जो कि देवताओं के क्या माने जाते हैं, पिता माने जाते हैं, उन्हें बहुत ही दुख हुआ। उन्होंने देख करके भगवान को ये श्राप दिया कि जिस प्रकार आज मैं पुत्र वियोग में हूँ, ठीक है, और मेरे पुत्र की मेरे आंखों के सामने ये स्थिति हुई है, मैं आपको श्राप देता हूँ कि आपकी भी ये स्थिति होगी। अब क्या भगवान को कोई श्राप दे सकता है? अब ये भी बात बताइए, कोई नहीं दे सकता। लेकिन भगवान अपने संतों की लाज रखते हैं, अपने भक्तों की लाज रखते हैं, ठीक है। और जिस तरह भगवान होते, धर्म भी उसी तरफ होता है। जिस तरफ भगवान नहीं, समझ लो उस तरफ अधर्म ही अधर्म है, ठीक। ये मैं उससे नहीं बता रही हूँ जिसने कमेंट किया है, ये मैं अपने भाइयों से बता रही हूँ, क्योंकि जिसने कमेंट किया उससे तो कुछ समझाने से कुछ भी नहीं होने वाला। ये मैं जो जवाब दे रही हूँ ना, मैं अपने हिंदू भाइयों, अपने सनातन भाइयों बहनों के लिए दे रही हूँ, ठीक है। तुम्हारे जैसे बेवकूफ़ों के लिए जवाब नहीं है। और <clears throat> दूसरी बात जो आपने कहा कि अगर वो भगवान थे तो उन्होंने इतना सफर क्यों किया, इतना कष्ट क्यों उठाया? भाई यही दिखाना था, भगवान होके जब वो सफर कर सकता है तो हमें क्या दिक्कत है भाई। दुख सुख तो जीवन का हिस्सा है। अगर वो जीवन में आए हैं, अगर उन्होंने जीवन को अपनाया है तो वो दुख भी उठाएंगे और सुख भी उठाएंगे। इस धरती पर जन्म लेने का मतलब ही यही है। दूसरी बात, गांधारी ने उन्हें श्राप दिया था। गांधारी बहुत ही क्रोधित हो गए। उन्होंने जब देखा उनके सारे बच्चे, उनके सौ सौ जो <clears throat> बच्चे थे सब मारे गए, तब उन्हें बहुत दुख हुआ और उन्होंने कृष्ण जी से कहा कि तुम चाहते तो ये युद्ध रुक जाता, जो बात आपने बोली वही बात मैंने यहाँ पे बताई। उन्होंने कहा था अगर तुम चाहते तो ये युद्ध रुक जाता, लेकिन तुमने नहीं रोका, ठीक है। अब भगवान ने नहीं रोका, ये बात तो सही थी, क्यों नहीं रोका ये सभी को पता है। अब गांधारी को बुरा क्यों लगा? नहीं लगना चाहिए, क्योंकि आपके पुत्रों ने तो इतने बुरे बुरे कर्म किए थे जिनकी सजा मिलना निश्चित था। पर गांधारी एक सती स्त्री थी और भगवान ने हमेशा सतीत्व का मान रखा है। उन्होंने अपनी आंखें हमेशा के लिए बंद कर ली, जब उनके पति नहीं देख सकते थे तो उन्होंने स्वयं की आंखें भी होते हुए हमेशा पट्टी बांध के रखी। तो ये अपने आप में एक सतीत्व का बहुत बड़ा उदाहरण है, ठीक है।
तो उन्होंने इसलिए ये श्राप दिया कि हम आपको श्राप देते हैं कि जिस प्रकार हमारे कुल का विनाश हुआ है उसी प्रकार आपके कुल का विनाश होगा और आप देखोगे, ठीक है। तो उस बात को भी भगवान को सही रखना था। आप ये चीज देखो कि भगवान की क्वालिटी क्या है। अगर कोई छोटा व्यक्ति भी अगर छोटी भी बात बोल रहा है ना भगवान के लिए, किसी भी व्यक्ति की, क्योंकि सब उन्हीं के द्वारा बनाए गए, उनके सामने किसी की नहीं चल सकती, लेकिन उन्होंने सबकी वैल्यू रखी, सबकी बात मानी है। सिर्फ किस लिए? सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने दिखाया है कि भक्तगण जो है ना वो मुझसे भी ऊपर आते हैं। अगर उन्होंने भी कुछ श्राप दिया तो भगवान ने उसे हंसते हंसते सहा है, ठीक है। वो ना चाहते तो वो कुछ भी ना करते, पर भगवान ने ये दिखाया है कि कैसे उन्होंने <clears throat> ईश्वर होते हुए भी जब उन सारी चीज़ों को पार किया, तो आप लोग तो मनुष्य होकर के कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो गाइज आज की मेरी जो ये वीडियो थी यहीं पे ख़त्म होगी, क्योंकि यहाँ पे इनका जो कमेंट है वो ख़त्म हो गया। वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर थी पर बात को पूरा रखना ज़रूरी था। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करना, ठीक है, लाइक करना, ताकि सभी लोगों तक ये बात पहुँचे। और मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ गाइज, मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि आपके मन में अगर कंफ्यूजन उठता है हमारे धर्म को लेकर के या कोई गलत आकर के आपसे बोलता है तो आप उसको मुंह तोड़ जवाब दोगे, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही कि आप जाके उनके भगवान को गाली दो, आप कुछ उल्टा सीधा बोलो, ठीक है, मैं ये नहीं बोल रही, क्योंकि हर किसी की अपनी श्रद्धा होती है। उन्होंने मुझे बोला, मुझे बुरा लगा, मैं भी उन्हें बोलूँगी, उन्हें बुरा लगेगा, लेकिन हमारा धर्म तो कहता है वसुधैव कुटुंबकम, सबको अपना परिवार मानता है, ठीक है। और आदिकाल से हमारा सनातन धर्म है, इसलिए मुझे तो ये बहुत प्रिय है और सभी लोगों को होना भी चाहिए। <clears throat> तो गाइज हम अपनी वीडियो को आज यहीं पे ख़त्म करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय सिया राम।